हेलो फ्रेंड्स, मैं रोहिणी THE LiFi STUDY परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूं। और आप सभी जानते हैं कि आज हिस्ट्री के प्रैक्टिस बैच की हमारी पहली क्लास यानी कि फर्स्ट नंबर की क्लास आज होने वाली है। तो जितने भी स्टूडेंट इस समय क्लास में जुड़ गए हैं वो सभी क्लास के शुरुआत में आते ही इसका लिंक शेयर करें ताकि और स्टूडेंट क्लास का लुत्फ उठा सकें, यानी कि और लोग भी प्रैक्टिस कर सकें। <clears throat> अपनी हम इस क्लास में क्वेश्चन ज़्यादा करेंगे, बातें कम करेंगे, तो आप सभी क्वेश्चन के आंसर करते हुए चलेंगे। और लगभग एक क्लास में मैं आपको 30 to 35 question कराने वाली हूँ। 30 to 35 तक के क्वेश्चन आपके होने वाले हैं। क्लास में हर कोई बच्चा प्रैक्टिस कर सकता है, जिसे इंग्लिश में करनी है वो इंग्लिश में और जिसे हिंदी में करनी है वो हिंदी में, क्योंकि दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चंस रखे गए हैं। तो चलिए अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं। चलिए <coughs> पहला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे। हड़प्पा सभ्यता के निवासी कैसे थे? ए ऑप्शन है यायावर या खाना बदोश, बी जनजातीय, सी ग्रामीण या डी शहरी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जल्दी से बताइए। ग्रामीण सभ्यता अगर कहें आप लोग तो वैदिक सभ्यता को बोल सकते हैं। वैदिक सभ्यता को ग्रामीण सभ्यता बोलते हैं और फिर शहरी सभ्यता बोलते हैं हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को। और सर्वप्रथम शहरीकरण की जो सभ्यता है, जो शहरीकरण देखा गया था वो मेसोपोटामिया की सभ्यता में देखने के लिए मिलता है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर होगा आपका option number A. Option number A इस क्वेश्चन का आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे। सिंधु घाटी के लोग किसमें विश्वास करते थे? मदर पावर में, in soul and Brahma में, इन रिचुअल्स में या इन योगा सिस्टम में। ठीक है, यज्ञ सिस्टम, सॉरी यज्ञ सिस्टम में। तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मातृ शक्ति में विश्वास करते थे। किसमें विश्वास करते थे? मातृ शक्ति में विश्वास रखते थे। Next question, question number third है कि हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम है। हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम क्या है? लोथल सिविलाइजेशन, सेकंड ऑप्शन है Indus valley civilization, C option है सिविलाइजेशंस ऑफ मोहनजोदारो या डी ऑप्शन है इंडस वैली सिविलाइजेशन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी की सभ्यता, बी ऑप्शन यानी कि इस क्वेश्चन का क्या होगा आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 है कि हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? बनावली, कुनाल, राखीगढ़ी या फिर डी ऑप्शन है आपका दैमाबाद। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का राइट आंसर बताइए जल्दी से आपका क्या होगा। जो तांबे का रथ है ये किस स्थान से प्राप्त हुआ था? तांबे का रथ आप लोगों को दैमाबाद से प्राप्त होता है। और बनावली की जो खोज है वो किसने की थी? बनावली की खोज एनजी मजूमदार ने की थी। किसने? एनजी मजूमदार। और एनजी मजूमदार का पूरा नाम है नानी गोपाल मजूमदार। क्वेश्चन नंबर 5 है कि हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है, यानी कि कौन सा जो एक थॉट है वो सही है। ए ऑप्शन है उन्होंने पशुपति का सम्मान करना प्रारंभ किया। बी ऑप्शन है उनकी संस्कृति सामान्यतः स्थिर नहीं थी। सी ऑप्शन है उन्हें अश्वमेध का ज्ञान नहीं, जानकारी नहीं थी। डी ऑप्शन है गायें उनके लिए पवित्र थी। क्वेश्चन नंबर 5 का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर है he started respective Pashupati. Respecting किसको करते थे वो? पशुपति को, यानी कि वो पशुपति का सम्मान करते थे या पशुपति की क्या करते थे? पूजा करते थे, जो इनकी मुद्राओं पर भी देखने के लिए आप लोगों को मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 है कि हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ या पंजाब किस नदी के किनारे स्थित है? जल्दी से बताइए जो रोपड़ है वो किस नदी के किनारे स्थित है? सिंधु नदी के किनारे स्थित मोहनजोदारो है, मोहनजोदड़ो है और रावी नदी के किनारे हड़प्पा स्थित है। तो जल्दी से बताइए रोपड़ किस नदी के किनारे है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number B Sutlej. Ropar Sutlej नदी के किनारे स्थित है और रोपड़ की खोज सन 1950 में बीबी लाल ने की थी। किसने की थी? सन 1950 में बीबी लाल जी के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हड़प्पा वासी धातु से परिचित नहीं थे, यानी कि हड़प्पा के जो लोग थे वो किस धातु से परिचित नहीं थे? तो हड़प्पा के जो लोग थे वो आयरन से परिचित नहीं थे। किससे? Option number D. Question number 7 का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, वो आयरन यानी कि लोहे से परिचित नहीं थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? यानी कि ऐसा कौन सा नाम है सिंधु सभ्यता का जो सर्वाधिक लिया जाता है? सिंधु सभ्यता का राइट उपयुक्त नाम क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता। ठीक है, ये क्वेश्चन सेम है लेकिन पूछा अलग तरीके से गया है, अलग अलग एग्जाम में आया गया है, इसीलिए आप लोगों की क्लास में रखा गया है। सभी क्वेश्चंस के आंसर करते चले क्योंकि मुझे पता है कौन क्वेश्चंस के आंसर कर रहा है और कौन नहीं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 9 है, इस सिंधु सभ्यता का पतन नगर बंदरगाह कौन सा था? जो सिंधु सभ्यता का पतन नगर यानी कि उसके पतन का कारण माना जाता है कि सिंधु सभ्यता का पतन यहीं से प्रारंभ हुआ, वो कौन सा स्थल है? जल्दी से बताइए। मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में किसने की थी? राखल दास बनर्जी ने की थी। कालीबंगा की खोज अमलानंद घोष ने की थी। लोथल की खोज किसने की थी? लोथल की खोज श्री रंगनाथ राव ने की थी और रोपड़ की खोज बीबी लाल ने की थी। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number C, Lothal. Lothal इस क्वेश्चन का क्या होगा? राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 10 है कि हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, लोहा, क्योंकि इन्हें लोहे की ही जानकारी नहीं थी। अगर वहां प्राप्ति होती तो इन्हें लोहे की जानकारी अवश्य होती, लेकिन अगर प्राप्ति नहीं हुआ तो फिर लोहे की जानकारी इन्हें कैसे होगी? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान या स्थल भारत में स्थित है? लोथल, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका, जल्दी से बताइए मुझे क्या होगा। लोथल की खोज 1954 में श्री रंगनाथ राव ने की थी और यहीं से हमें कुएं के साक्ष्य, नाव के साक्ष्य भी प्राप्त होते हैं, कुएं के साक्ष्य भी हमें यहीं से प्राप्त होते हैं। पंचतंत्र की जो लोमड़ी है, चालाक लोमड़ी, उसके साक्ष्य हमें यहीं से प्राप्त होते हैं। शल्य चिकित्सा के साक्ष्य हमें यहीं से प्राप्त होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका Lothal, option number A. Question number 11 का आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। सॉरी भाई। क्वेश्चन नंबर 12 है कि निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? ए ऑप्शन है sir John Marshall, B option है RD Burman, A option है ए कनिंघम और डी ऑप्शन है दयाराम साहनी। तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताइए आप लोग, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपका? ए कनिंघम ने सन 1856 ईस्वी में, कब? सन 1856 ईस्वी में क्या किया था? मानचित्र जारी किया था। किसका? हड़प्पा का। ए कनिंघम ने सन 1856 ईस्वी में मानचित्र क्या किया था, इसका जारी किया था हड़प्पा का। और ए कनिंघम ने ही भारत में भारतीय पुरातत्व विभाग की क्या की थी, स्थापना की थी। इसी विभाग का नाम बदलकर क्या किया गया था, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग। जब इसका नाम बदलकर किया गया था तो उस समय उसके अध्यक्ष कौन थे या निदेशक कौन थे? Sir John Marshall. और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका दयाराम साहनी। दयाराम साहनी होगा। और दयाराम साहनी ने कब की थी सिंधु सभ्यता जो हड़प्पा है इसकी खोज कब की थी? 1921 ईस्वी में की थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बच्चा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संभव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्णन हुआ है? बैल, हाथी, शेर, घोड़ा। जल्दी से बताइए, बुल, एलिफेंट, लायन या फिर हॉर्स। क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर होगा आपका option number A, bull. Bull की सबसे ज्यादा जो मुद्राएं हैं आपको बैल का क्या देखने के लिए मिलेगा, आपको चित्र देखने के लिए मिलता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 13 के हड़प्पा कालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाई थी? ए ऑप्शन है गोलाकार आकृति में, ग्रिड पद्धति में, त्रिभुजाकार आकृति में या कमल पुष्प की आकृति में। जो सिंधु सभ्यता के लोगों के जो घरों का, जो नगरों का था, उसमें कौन सी ग्रिड पद्धति, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का क्या होगा, राइट आंसर होगा। Option number B <coughs> right answer होगा। क्वेश्चन नंबर 14 है, क्वेश्चन नंबर 14 है कि मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? ए ऑप्शन है mount of the dead, B option है mount of the living, C option है माउंट ऑफ the skeletons और डी ऑप्शन है माउंट ऑफ the slaves. इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका, जल्दी से बताइए क्या होगा? मोहनजोदड़ो से हमें क्या मिलते हैं? कांस्य से बनी नर्तिका की जो मूर्ति के साक्ष्य हैं वो भी यहीं से मिलते हैं। और मोहनजोदड़ो से ही हमें मंगोलियन पुजारी जो धाड़ी मूछ युक्त वाली पाषाण की जो मूर्ति है वो भी यहीं से मिलती है। हाथी के कपाल खंड के साक्ष्य भी हमें मोहनजोदड़ो से मिलते हैं और यहीं से हमें और क्या मिलता है? बहुत सारी चीजें मिलती हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number A, mountain of the dead, mound of the dead क्या कहते हैं इसको? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा? सुरकोतड़ा से हमें क्या मिलता है? सुरकोतड़ा से हमें घोड़े के अवशेष प्राप्त होते हैं, अस्थियों के अवशेष प्राप्त होते हैं। लोथल से तो अभी बताया मैंने, बहुत सारी चीजें यहीं से प्राप्त होती हैं। लोथल से हवन कुंड के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। और लोथल सिंधु सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता का क्या था? गोदीवाड़ या डाकयार्ड था। ठीक है, डॉकयार्ड या गोदीवाड़ भी यही था और ये सबसे महत्वपूर्ण एक बंदरगाह भी था। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, कोट दीजी। और लोथल भोगवा नदी के किनारे स्थित है। लोथल भारत के गुजरात स्टेट में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? सभा भवन, विशाल स्नानागार, विशाल अन्नागार या धान्य कोठार या डी ऑप्शन है नन या नन ऑफ these. तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, विशाल अन्नागार या धान्य कोठार। ठीक है, क्वेश्चन नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में स्थित है? अभी बताया था मैंने कौन सा स्थित है, तो जल्दी से मुझे बताइए कि गुजरात में कौन सा स्थल स्थित है। रोपड़ पंजाब में स्थित है, राजस्थान में कालीबंगा स्थित है। तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपका? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number B, option number B Lothal. Lothal Gujarat में पड़ता है और इसकी खोज कब की गई थी? 1954 ईस्वी में की गई थी भाई लोथल की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी फसल हड़प्पा कालीन लोगों द्वारा उत्पादित नहीं की जाती थी, या ऐसी कौन सी फसल है जो हड़प्पा के लोग नहीं उगाते थे? गेहूं, जौ, दालें, चावल। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दालें यानी कि पल्स, वो पल्स को उत्पादित नहीं करते थे। ठीक है, सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? बांस से, पत्थर से, लकड़ी से या ईंटों से? तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपका। सर्वप्रथम ईंट के जो साक्ष्य मिलते हैं हमें वो हड़प्पा से मिलते हैं, लेकिन उसके बाद जो सिंधु सभ्यता के बाद की जो बात है, सॉरी, चाहनुदड़ों से हमें वर्गाकार ईंट के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। हड़प्पा से केवल ईंट के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, लेकिन वर्गाकार ईंट के जो साक्ष्य हैं वो हमें हड़प्पा से प्राप्त होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number D. Option number D इस क्वेश्चन का क्या होगा आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? पुरापाषाण काल, लोह युग, कांस्य युग या नवपाषाण युग? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number C. Option number C क्या होगा इसका? कांस्य युग। यानी कि आप सभी जानते हो कि हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता को क्या कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। नव और ये पुरापाषाण काल और ये नवपाषाण काल जो युग हैं आपके, ये दोनों प्रागैतिहासिक काल के पार्ट हैं। किसके पार्ट हैं? प्रागैतिहासिक काल के पार्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? सिंधु घाटी के जो लोग थे उनका मुख्य व्यवसाय क्या था? पशुपालन, शिकार, कृषि या फिर व्यापार। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग अधिकतर व्यापार पर, यानी किस पर? बिजनेस पर आधारित है। यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का क्या होगा आपका राइट आंसर होगा। और हड़प्पा कौन सी नदी के किनारे स्थित है? <coughs> हड़प्पा कौन सी नदी के किनारे स्थित है भाई? हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है। सिंध का नखलिस्तान या बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा गया है? ए ऑप्शन है कालीबंगा, लोथल, हड़प्पा या फिर मोहनजोदड़ो। जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपका। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, मोहनजोदड़ो। और मोहनजोदड़ो से हमें क्या प्राप्त होता है? मोहनजोदड़ो से ही हमें डांसिंग गर्ल की मूर्ति प्राप्त होती है। डांसिंग गर्ल की क्या प्राप्त होती है? यहाँ से मूर्ति हमें प्राप्त होती है, जो किसकी बनी हुई है? कांस्य की बनी हुई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? सिंध, गुजरात, उत्तर प्रदेश या फिर पंजाब। तो मोहनजोदड़ो कहाँ पर स्थित है? जल्दी से बताइए हमें, मोहनजोदड़ो कहाँ पर स्थित है? गुजरात से लोथल, धोलावीरा, पंजाब में रोपड़, बचा कौन? सिंध। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर होगा आपका option number A, Mohenjodaro Sindh में स्थित है। कहाँ पर स्थित है मोहनजोदड़ो? सिंध में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों के निशान मिले हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपका? जल्दी से बताइए मुझे क्या होने वाला है। हड़प्पा कौन सी नदी के किनारे स्थित है? ये रावी नदी के किनारे स्थित है। लोथल आपका भोगवा नदी के किनारे स्थित है।
मोहनजोदड़ो आपका सिंधु नदी के किनारे स्थित है। Option number B right answer होगा आपका क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। चाहनुदड़ो कहाँ से प्राप्त हुए हैं? चाहनुदड़ो। चाहनुदड़ो से हमें लिपस्टिक के साथ से प्राप्त होते हैं और चाहनुदड़ो से हमें मनके के जो कारखाने हैं या जो मनके हैं उनके साथ से प्राप्त होते हैं। ठीक है, मनके के साथ से हमें चाहनुदड़ो से प्राप्त होते हैं और जो मनके के कारखाने हैं वो हमें लोथल से प्राप्त होते हैं। क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ग्रीक की सभ्यता। कौन सी सभ्यता? ग्रीक की सभ्यता। <coughs> जो मिस्र की सभ्यता है ये कौन सी नदी के किनारे स्थित है? मिस्र की सभ्यता आपकी नील नदी के किनारे स्थित है बच्चा, नील नदी के किनारे स्थित है। मेसोपोटामिया की सभ्यता आपकी दजला फरात नदी के किनारे स्थित है। कौन सी नदी के? दजला फरात नदी के किनारे स्थित है। और चीन की सभ्यता आपकी होंगियो नदी के किनारे स्थित है। कौन सी? होंगियो नदी, या फिर होंगियो नदी को पीली नदी भी बोलते हैं। कौन सी नदी? पीली नदी। ठीक है, सभी फैक्ट्स याद रखने हैं आप लोगों को लगातार। चलिए, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? आयताकार, त्रिभुजाकार, गोलाकार या फिर वर्गाकार? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका त्रिभुजाकार। Option number B right answer होगा क्वेश्चन का 26। हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग किया गया? पांडु, नीला, लाल या फिर नीला और हरा? क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, मृदभांड बोलते हैं मिट्टी के बर्तनों को। क्या बोलते हैं? मिट्टी के बर्तनों को मृदभांड बोलते हैं। और मृदभांड आपका एक अभिलेखों का भी पार्ट है। ठीक है, अभिलेखों का भी एक क्या है, एक अहम हिस्सा है। कौन? मिट्टी के बर्तन, जिन्हें क्या बोलते हैं हम? मृदभांड बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है कि सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number C, Punjab, Rajasthan, Gujarat, Uttar Pradesh, Haryana, Sindh और बलूचिस्तान। ये आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, किस हड़प्पाकालीन स्थल से पुजारी की परिस्तर मूर्ति प्राप्त हुई है? लोथल, रंगपुर, हड़प्पा या फिर मोहनजोदड़ो? ये मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बताया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपका? मोहनजोदड़ो होगा। मोहनजोदड़ो से हमें क्या होते हैं प्राप्त? मंगोलियन पुजारी की जो प्रतिभा है या जिनकी जो उसकी स्टैचू है वो यहीं से प्राप्त होता है। कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 30 है, सिंधु सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? बनावली, कालीबंगा, चाहनुदड़ो या फिर मोहनजोदड़ो? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, चाहनुदड़ो से। कहाँ से प्राप्त होता है? चाहनुदड़ो से प्राप्त होता है।
सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में स्थित है? जल्दी से बताइए मुझे किस प्रदेश में स्थित है? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, गुजरात में स्थित है। सॉरी, कालीबंगा की बात की गई है तो कहां पर स्थित है? राजस्थान में स्थित है। सॉरी भाई, मुझे लगा कि लोथल के बारे में पूछ रहा हूँ, my mistake. ठीक है, कहां पर स्थित है? राजस्थान में स्थित है। और कालीबंगा का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या है? काली चूड़ियां। और कालीबंगा की जो खोज की थी वो किसने की थी? अमलानंद घोष ने की थी। क्वेश्चन नंबर 32 है, किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? यानी कि ये डांसिंग गर्ल के बारे में बात कर रहा है, आप लोगों को घुमाया जा रहा है, वरना देखो क्वेश्चन कितना आसान है, हमें पता भी है, हमने सारे पिछले क्वेश्चंस में ये क्वेश्चन रिवाइज किया है। तो जल्दी से बता दीजिए बस आप लोग इसका आंसर क्या होने वाला है। जो गलत करेगा आंसर वो डंडे खाएगा अब की बार मैडम जी से। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। गलत तो हो ही नहीं सकता, बिल्कुल नहीं होगा गलत तो मैडम जी। चलो आगे चले, चलिए होशियार बच्चे हो वैसे आप लोग, है ना, पढ़ाई करते रहोगे तो अच्छे से लड्डू भी तो मिलेगा, हर बार डंडा नहीं मिलेगा। हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा, बनावली, अनावली, रोपड़ या फिर लोथल? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 1 कालीबंगा। कहाँ से प्राप्त हुआ है? कालीबंगा, रोपड़। सिंधु सभ्यता का जो स्थल है ये सबसे युवा स्थल है। 1950 में खोज हुई थी इसकी, किसने की थी? बीबी लाल के द्वारा की गई थी। रोपड़ पंजाब में स्थित है और कौन सी नदी के किनारे स्थित है? सतलज नदी के किनारे स्थित है। लोथल की खोज किसके द्वारा की गई थी? लोथल की खोज की गई थी श्री रंगनाथ राव के द्वारा 1954 ईस्वी में। चावल के साक्ष्य, नाव के साक्ष्य, कोए के साक्ष्य, बाकी बहुत सारे साक्ष्य भी हमें यहीं से प्राप्त होते हैं। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 1 कालीबंगन या कालीबंगा। क्वेश्चन नंबर 34 है कि सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता में जो घोड़े के अवशेष है वो कहाँ से मिलते हैं? बनावली, लोथल, कालीबंगा या फिर सुरकोतड़ा। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए आप लोग मुझे जल्दी से, क्या होगा आप लोगों का। क्वेश्चन नंबर लास्ट है ये आपका, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सुरकोतड़ा। सुरकोतड़ा से हमें क्या प्राप्त होते हैं? घोड़े की अस्थियों के अवशेष या फिर घोड़े के अवशेष भी हमें सुरकोतड़ा से ही प्राप्त होते हैं। ठीक है बच्चा, आज की क्लास में आप लोगों को इतना ही कराना था। मैंने कहा था आपको पहले स्टार्टिंग में ही कि 30 to 35 question होने वाले हैं, लेकिन 34 ही रह गए भाई। कोई नेक्स्ट से आप नेक्स्ट क्लास में आपके लिए क्वेश्चन बढ़ाकर लाए जाएंगे। सभी क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने बहुत अच्छे से दिए, लेकिन जिन लोगों ने नहीं दिए हैं वो पहले जाकर थ्योरी पढ़ें, मतलब कि जो हिस्ट्री की मैंने क्लासेस कराई हैं पहले उसको जाके अच्छे से देंगे, फिर उसके बाद आप आंसर अच्छे से कर पाएंगे। ठीक है <coughs> तो आज की क्लास में केवल इतना ही था आपके लिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। अब रिवाइज के लिए आपको ऐसे क्लासेस मिलती रहेंगी, यानी कि मैं लगातार आपकी रिविजन की क्लासेस लेने वाली हूँ। ठीक है, तो आज की क्लास के लिए बहुत बहुत अच्छा लगा आप लोगों ने आंसर किए क्वेश्चंस के, और जितना हो सके इस क्लास को उतना ही ज़्यादा से ज़्यादा लिंक को शेयर करें, यानी कि शेयर करें क्लास को बहुत। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करें, बाकी इतना सपोर्ट कर सकते हैं आप। बाकी आपसे नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Bye, take care, love you all, bye bye.